वैसे तो मैं एक शरीफ इंसान हूँ, आप ही की तरह श्रीमान हूँ, मगर अपने बाई आख से बहुत परेशान हूँ, अपने आप चलती है, लोग यूँ समझते हैं कि चलाई गई है, जान बूच कर मिलाई गई है, एक बार बच्पन में, शायद सन पच्पन में, क्लास मे एक लड़की बैठी थी, पास में, नाम था सुरेखा, उसने हमें देखा, और हमारी आख बाई चल गई, लड़की क्लास छोड़कर बाहर निकल गई, थोड़ी देर बात, हमें हयाद, प्रिंसिपाल ने बुलवाया, लंबा चोड़ा लेक्चर पिलाया, हमने कहा जी भूल हो गई, वो बोला, ऐसा भी होता है भूल में, शरम नहीं आती है, ऐसी गंदी हरकत करते हो स्कूल में, इससे पहले की हकीकत बयान करते फिर चल गई, प्रिंसिपाल को खल गई, हुआ ये प्रणाम, कि कट गया नाम, बमुश्किल तमाम, मिला एक काम, तो इंटर्व्यू मे खड़े थे क्यू में, एक लड़की थी सामने अड़ी, अचानक मुड़ी, नजर उसकी हम पर पढ़ियो रांक चल गई, लड़की उचल गई, दूसरे उम्मीदवार चोंके, लड़की का पक्ष लेकर भौके, फिर क्या था, मार मार जूते चपल, फोड़ दिया बकल, सिर डर के काप रहे थे, तभी पूचा उस घरवाली ने, कौन, हम खड़े रहे मौन, वो बोली बताते हो या किसी को बुलाऊं, और इससे पहले की मैं जबान हिलाऊं चल गई, वो हमारे गुस्से के जल गई, साक्षा दुरगासी दीखी, बुरी तरक चीखी, बात की बात में जुल गई अड़ासी पड़ासी मौसा मौसी भतीजे मामा, मच गया हंगामा, चड़ी बना दिया हमारा पैजामा, पनियाइन बन गया कुरता, मार मार कर बना दिया भुरता, हम चीखते रहे और पीटने वाले हमें पीटते रहे, भगवान जाने कब तक निकालते रहे और जब हमें आया होश, तो देखा, अस्पताज में पड़े थे, डाक्टर और नर्स घेरे खड़े थे, हमने अपनी एक आँख खोली, तो एक नर्स बोली, दर्द कहा है, दर्द कहा है, हम कहा कहा बताते, और इससे पहले की कुछ कह पाते चल गई, चल गई, नर्स कुछ नह नहीं बोली, मगर डाक्टर को खेल गई, बोला, बोला, इतने सीरियस हो, फिर भी ऐसी हरकत कर लेते हो इस साल में, शरम नहीं आती, महाबबत करते हो अस्पताल में, उन सब के जाते ही आया वाल्ड बॉय, देने लगा अपनी राय, भाग जाएं चिपचाप, नहीं जानते आप, बात बढ़ गई है, डाक्टर को खाग गई है, केस आपका विगणवा देगा, और नहुआ तो मरा हुआ बतला कर जिंदा ही गणवा देगा, एक दिन सकारे, एक दिन सबेरे, बाप जी हमारे बोले हम से, क्या कहें तुम से, कुछ नहीं कर सकते तो शादी ही कर लो, क मैंने देख ली है जरा हैल्थ की कच्ची है बच्ची है फिर भी अच्छी यह जैसे भी आंखि लड़की है अगर के फलेटा यहां भी तो कड की है हम ने का जी अभी क्या जल्दी है वे बोले कंडें हो दाई मन के हो गये मगर बाथ के सीने पर लदें हो वो घर फंगया तो समल जाओगे, खोटे सिक्य हो मगर चल जाओगे, तब एक दिन भगवान से मिलके, धलकता दिल ले, पहुंच गर रूर की, देखने लड़की, शायद हमारी होने वाली सास, बैठी थी हमारे पास, बोली, यात्रा में तकलीप तो नहीं हुई, और हमारी आख मुई चल वे समझी की मचल गई, बोली, लड़की तो अंदर है, मैं लड़की की मा हूँ, लड़की को बुलाओं, और इससे पहले के मैं जबान हिलाओं, चल गई दुबारा, उन्होंने किसी का नाम ले पुकारा, फिर जटके से खड़ी हो गई, हमारे बाद जी का सारा प्लान ही ध हो गई, हम जैसे गए थे लौट आए, घर पहुंचे, मूँ लड़काए, पिता जी बोले, अब क्या फायदा मूँ लड़काने से, आग लगे ऐसी जवानी में, तू मरो चल्लू उबर पानी में, नहीं डूप सकते तो आख फोल लो, नहीं फोल सकते तो हमसे नाता ही तोल जब भी कहीं जाते हो, पिट कर ही आते हो, अरे भगवान जाने कैसे चलाते हो, अब आप ही बताईए, अब आप ही बताईए, क्या करूँ, कहां जाओं, कहां तक गुनगाओं अपनी इस आख के, कमबक्त जूते खिलवाएगी, लाख दो लाख के, अब आप ही समालिये, मे आप चलती हो, पता लगाइए, हो मिल जाए तो काका जी को बिजाईए